नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं makki ki roti. आज makki ki roti हम बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे। makki ki roti खाना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, लेकिन इसको बनाने का जो है सबको झंझट लगता है, क्योंकि इसका आटा होता है वो आपस में कई बार जुड़ता नहीं है, टूट जाता है और बनाने में भी कईयों को दिक्कत आती है। तो यहाँ पे आज हम ऐसे तरीके से बनाएंगे कि आप चकले और बेलन से इसको बनाकर रेडी कर लोगे। बहुत ही आसान तरीका है और ये फूली फूली मक्की की बिल्कुल सॉफ्ट सी रोटियाँ बनकर पाँच मिनट में रेडी हो जाएंगी। आप ढेरों रोटियां बना सकते हैं थोड़ी सी देर में और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने इनको बड़ी आसानी से बना लिया है। और इसमें आप कोई भी कुछ भी ऐड नहीं करोगे, सिर्फ मक्की के आटे से बनाएंगे। इसमें जैसे कई लोग गेहूं का आटा ऐड कर देते हैं, वो चीज़ हमने इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं करनी है। और फूली फूली और नरम रोटियां बनकर तैयार हो जाएंगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, कोई भी बर्तन ले लीजिए, उसके अंदर हम पानी डालेंगे। यहाँ पे हमने डाल देना है एक कप पानी पहले भर के और थोड़ा सा और डालना है, मतलब सवा कप पानी हमने डाल दिया है और पानी को हमने बॉयल आने तक वेट करना है। पानी में बॉयल आ गया है, फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और अब हम इसके अंदर मक्की का आटा डालेंगे। यहाँ पे दो कप मक्की का आटा डाल रही हूँ इसके अंदर, सवा कप पानी और दो कप मक्की का आटा डालकर इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये नॉर्मल आटा है मक्की का, इसके अंदर हमने कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना ही गेहूँ का आटा ना बेसन, कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। नॉर्मली आटा ही हमने लिया है और इसके अंदर डालते हुए इसको हम मिक्स करके ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इसके अंदर पानी आपने अभी और बिल्कुल नहीं डालना है, अगर ज़रूरत होगी तो बाद में डालेंगे। बस इतना ही पानी डालकर आपने इसको मिक्स करना है। अब हम इसे ढक देते हैं। ढकने के बाद दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद इसे चेक करते हैं। तो यहाँ पे इसको दस मिनट हो चुके हैं आटे को रखे हुए। अब हम चेक करते हैं। देखिए पानी को इसने अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर लिया है और ये काफ़ी हार्ड हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं किसी खुले बर्तन में, जैसे किसी परात में निकाल लीजिए। हमने इसको नीड करना है, क्योंकि इसको नीड करने के बाद ही इसका प्रोसेस शुरू होगा। अब हम इसे बिना पानी डाले हुए पहले नीड करके देखेंगे। अभी मुझे ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है, इसके अंदर पानी हमने बिल्कुल नहीं डालना है। अगर आपके आटे में थोड़ा पानी जाए तो आप डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा ढीला लगे तो आप इसके अंदर सूखा आटा हल्का सा डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए अच्छी तरह नीड करेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स गुठली ना रहे और इसके अंदर जो क्रैक्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं। मैं थोड़ा सा हल्का सा ऑयल का हाथ लगाते हुए इसे थोड़ा सा और नीड कर लेती हूँ। टोटल मैंने सात आठ मिनट तक इसको नीड कर लिया है और बिल्कुल ये गेहूं के आटे जैसा हो गया है। इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल मुलायम हो गया है। अब हम इसके पेड़े निकाल लेते हैं। आप अपनी रोटी के साइज़ के अकॉर्डिंग पेड़े निकाल लीजिए। इसमें से छः से सात पेड़े निकल जाएंगे बिल्कुल ईजीली। इसको हमने बिल्कुल राउंड करके देखना है। अगर इसमें क्रैक आ रहे हैं तो आप इसे थोड़ा सा और नीड कर लीजिए। अगर क्रैक नहीं आ रहे हैं तो बिल्कुल आटा आपका रेडी है। इस तरह हमने पेड़े बनाकर सारे रेडी कर लेने हैं। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे पेड़े बन रहे हैं, बिल्कुल भी इसमें क्रैक्स नहीं आ रहे हैं।
तो लीजिए, हमने सारे पेड़े बनाकर रेडी कर लिए हैं। आप इन्हें ढक कर रख लीजिए और एक पेड़े को अब हम बेलना आपको बताते हैं। हल्का सा आप सूखा मक्की का आटा आप चकले के ऊपर लगा लीजिए, अगर नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन अगर हल्का सा लगा लेंगे तो ये बिगनर्स के लिए भी इजी रहेगा। अब हमने उसको फ्लैट करके पेड़े को थोड़ा सा इसके ऊपर रख लेना है और अब हमने इसको बेल लेना है। ये देखिए, जैसे हम नॉर्मली गेहूं की रोटी को बेलते हैं सेम उसी तरह ये बेल रही है, बिल्कुल घूम रही है। ये बिल्कुल चिपकेगी नहीं और कहीं से टूटेगी भी नहीं। आप कितनी भी पतली बेल लीजिए, ये बिल्कुल भी क्रैक नहीं आएंगे इसके अंदर, ना ही ये टूटेगी। तो इसी तरह हमने सारी रोटियां अपनी बेल कर रेडी कर लेनी है। makki ki roti बनाने के लिए कई लोगों को बहुत ज़्यादा मुशक्क़त करनी पड़ती है, तो इस तरीके से अगर आप बनाओगे बिल्कुल भी आपकी मेहनत नहीं लगेगी। और नॉर्मल गेहूं के आटे की तरह ही हमने इसको बनाकर रेडी कर लिया है। इसी तरह मैं सारी रोटियां पहले बना लेती हूँ और बाद में हम इसको सेक लेंगे। इसमें एक बेनिफिट और है कि सारी रोटियों को आप एक बार बेल के रख लीजिए और जब आपने सेकनी है तो सेक लीजिए। तो देखिए कितनी ईजी तरीके से इसको हम बना रहे हैं। अब लीजिए, मैंने बहुत सारी रोटियां बेल कर रख ली हैं। अब हम इन्हें सेक लेते हैं। मैं इनको आपको उठाकर भी दिखाती हूँ। ये जो है रोटी बिल्कुल पतली सी बेली है मैंने, आप देखिए कितनी लेयर्स में है और बिल्कुल आपस में चिपकेंगी नहीं ये। और उठाकर आपको दिखाती हूँ, ये जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ इसमें बिल्कुल क्रैक्स नहीं आ रहे हैं। अब हमने तवा गर्म होने के लिए रख देना है और जब तवा अच्छी तरह गर्म हो जाएगा तब इसके ऊपर हम एक रोटी डाल देते हैं और अब हम इसे अच्छी तरह सेक लेंगे दोनों साइड से और इसमें अच्छा सा कलर आने तक आपने इसको पका लेना है। इसको टर्न करते हुए एक से दो बार टर्न करेंगे और अब देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें कहीं भी क्रैक नहीं दिख रहा है और आसानी से आप अपने हाथों से भी इसको पलट सकते हैं। अगर नॉर्मल तरीके से हम makki ki roti बनाते हैं तो वो ऐसे नहीं होती है। और देखिए कितनी अच्छी ये फूल रही है, जैसे गेहूं के आटे की रोटी फूलती है सेम वैसे ही ये फूली फूली बिल्कुल मुलायम रोटियां बनकर रेडी हो जाएंगी। अब हम इसे फ्लेम से उतार कर थोड़ा सा सेक लेते हैं तो बहुत ही बढ़िया हमारी ये रोटियां बनकर तैयार हो जाएंगी। आप इस ट्रिक को एक बार यूज़ करके देखिएगा, आपको बहुत बढ़िया लगेगा। कई लोगों को बनानी नहीं आती है तो वो भी इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब इसी तरह हम सारी रोटियां अपनी बनाकर रेडी कर लेंगे और आपको दिखाते हैं फिर बाद में। आज हम makki ki roti को सर्व करेंगे सरसों के साग के साथ, क्योंकि इसका कॉम्बिनेशन होता ही सरसों के साग के साथ है। तो यहाँ पे इसके अंदर थोड़ा सा डाल देते हैं देसी घी और फिर देखिएगा इसका मज़ा डबल हो जाएगा। तो लीजिए एंजॉय कीजिए makki ki roti सरसों के साग के साथ। बहुत ही बढ़िया ये बिल्कुल मुलायम सी रोटियां बनकर तैयार हुई हैं और आपको बनाकर मज़ा आ जाएगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
कई बार हम पॉलीथीन पे बनाते हैं, कई लोग ऐसे ही घोल बनाकर बनाते हैं, लेकिन आज इस तरीके से आप बनाकर देखिए आपको बहुत बढ़िया लगेंगी और बहुत ही सॉफ्ट सी ये बनकर तैयार हुई हैं। अगर आप इन्हें रख भी देते हो बनाकर तो ये बिल्कुल कड़क नहीं होंगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए। जो लोग नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जो वीडियो मैं डालूँ तो आपके पास सबसे पहले आए। Thank you for watching.